दिसंबर 22 का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है method of variation of parameters का, और ये जो क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर टू सी, ये क्वेश्चन नंबर है दिसंबर 22 के क्वेश्चन पेपर का। क्वेश्चन गिवन है ये वाला, d square y upon d x square plus y equal to sec x into tan x. अभी method of variation of parameters में अपने को तीन स्टेप्स परफॉर्म करनी है, जिसमें जो फर्स्ट, सबसे फर्स्ट स्टेप होती है वो होती है find complementary function. C F find करना रहता है, और वो फाइंड करने के बाद अपने को इस इक्वेशन के साथ कंपेयर करना होता है। इक्वेशन क्या है, y equal to C y one plus C y two. यहाँ से अपने को वाई वन और वाई टू मिलता है। फिर स्टेप नंबर टू में अपने को पर्टिकुलर इंटीग्रल एक अज्यूम करना होता है, और वो पर्टिकुलर इंटीग्रल है u y one plus v y two. अभी यहाँ पे u और v क्या है वो हम लोग अभी फॉर्मूला लिखेंगे, और इसके साथ एक w वाला भी फॉर्मूला लगता है जो कि टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट होता है, तो वो क्या होता है वो लिखते हैं। सबसे फर्स्ट अपने को w में लगता है y one y two, y one y two अपने को यहाँ से मिलता है, ये y one y two, y one y two अपने को यहाँ से मिलता है, और इसके नीचे लिखना होता है अपने को इसका डेरिवेटिव, तो यहाँ पे लिखना होता है y one dash, y one dash, और यहाँ पे लिखना होता है वाई टू डैश। तो यहाँ से अपने को w मिलता है। फिर u और v का फॉर्मूला, इन फॉर्मूला में कॉमन क्या है, सबसे कॉमन तो है इंटीग्रेशन, दोनों में अपने को इंटीग्रेशन परफॉर्म करना है। फिर उसके बाद, उसके बाद x dx, x dx upon w, यहाँ पर भी अपने को करना है x dx upon w। तो ये कॉमन पार्ट है इन दोनों में, u और v में, और इसमें w कहाँ से मिलेगा, यहाँ से अपने को w, w मिलेगा। फिर उसके बाद, इसके बाद इसमें करना होता है y1, इसमें y1 multiply करना होता है, और इसमें y2 multiply करना होता है, और एक माइनस साइन गिवन देना होता है। तो ये u और v के फॉर्मूलाज है। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं, और इसके बाद स्टेप नंबर थ्री, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, और यहाँ से मिलेगा अपने को पर्टिकुलर इंटीग्रल, तो यहाँ से मिलेगा पर्टिकुलर इंटीग्रल। स्टेप नंबर थ्री में कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और पर्टिकुलर इंटीग्रल को दोनों को ऐड करना होता है, फिर फाइनल आंसर लिखना होता है। तो step number one find complementary function से स्टार्ट करते हैं। तो ये है अपना गिवन जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन इसका फाइंड करेंगे। सबसे फर्स्ट ये d square upon d x square, ये जो है इसको कैपिटल डी से लिखेंगे, तो हम लोग इसको ऐसा लिखते हैं कैपिटल, ये डबल डेरिवेटिव है d square upon d x square, तो इसको डी स्क्वायर से रिप्रेजेंट करेंगे। फिर यहाँ पे बचा है y, तो इसको लिखेंगे ये y प्लस y है, प्लस y इक्वल टू ये लिखेंगे sec x into tan x, Sec x into tan x. अभी इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, इस y को अपने को कॉमन लेना है, इस y को बाहर निकालेंगे, इस y को हम लोग कॉमन बाहर निकालेंगे तो अंदर यहाँ पे क्या बचेगा, अंदर बचेगा डी स्क्वायर प्लस वन बचेगा। Y को बाहर हम लोग ने निकाला तो अंदर बचा d square plus one equal to, equal to ये sec x into tan x है। और तो इसको ऐसा करना है, एफ ऑफ डी है ये into sec x into tan x लिखेंगे, sec x into tan x। फिर उसके बाद तो ये क्या है, ये क्या है अपना फंक्शन ऑफ डी है, तो इसको लिखते हैं f of d, function of d है अपना ये f of d y equal to, और sec x into tan x को हम लोग कैपिटल एक्स से लिख सकते हैं, तो ये है अपना कैपिटल एक्स। फिर फंक्शन ऑफ डी को अपने को जीरो इक्वेट करना है, इस एफ ऑफ डी को अपने को इक्वल टू जीरो करना है, तो यहाँ पे करना है f of d, function of d को अपने को इक्वेट करना है जीरो के। तो फंक्शन ऑफ डी क्या है यहाँ पे, डी स्क्वायर प्लस वन, तो d square plus one, d square plus one equal to zero करना है। फिर इसको हम लोग कैल्सी में पुट करके इसके रूट्स निकाल सकते हैं, या फिर हम लोग ऐसे ही मैनुअली भी रूट्स निकाल सकते हैं। तो ये क्या बनेगा, d square equal to minus one बनेगा, d square equal to minus one और d equal to, d equal to plus minus, plus minus i, plus minus i बनेगा। फिर उसके बाद इसका अभी इसमें रियल टर्म प्रेजेंट नहीं है, तो रियल टर्म के लिए हम लोग जीरो लिख सकते हैं, तो d equal to zero plus minus i ऐसा लिख सकते हैं हम लोग। अभी अपने को इमेजिनरी के लिए कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिखना है, तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को हम लोग y अज्यूम करते हैं, वाई सी एफ हम लोग इसको बोल सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे लिखना होता है अपने को e raise to x, e raise to x लिखना होता है। और अभी ये जो फॉर्म है वो स्टैंडर्ड फॉर्म है, तो ये फॉर्म कभी चेंज नहीं होता। उसके बाद इस इमेजिनरी के लिए उसके बाद अपने को लिखना होता है कॉस एक्स, यहाँ पे लिखना होता है कॉस एक्स प्लस यहाँ पे लिखना होता है साइन एक्स, साइन एक्स। अभी रियल, रियल टर्म कितना है, रियल टर्म यहाँ पे जीरो है, तो रियल टर्म एक्स के साथ आएगा, तो एक्स के साथ आएगा जीरो। और इमेजिनरी का कोएफिशिएंट कितना है, इस आई का कोएफिशिएंट है वन, तो वो एंगल में आएगा, तो यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे भी आएगा वन, और दो कांस्टेंट आएंगे, एक कांस्टेंट आएगा सी वन, सेकेंड कांस्टेंट आएगा सी टू। तो ऐसे हम लोग ये लिखते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन ऐसे लिखा जाता है। और कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के बाकी टाइप्स के लिए वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन में जो प्लेलिस्ट गिवन है Maths 2 की, उसमें कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के चारों टाइप्स एक्सप्लेन किए, बेसिक लेवल से एक्सप्लेन किया, फिर examples भी लिए, तो वो वीडियो भी चेक कर सकते हो, वो वीडियो चेक करना और डिटेल्ड नॉलेज के लिए। उसके बाद यहाँ पे क्या बचा अभी, y equal to e raise to zero, e raise to zero one ही होता है, तो इसको हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं c one cos x, cos one x है तो सी वन कॉस एक्स ही लिख सकते हैं, c one cos x plus c two sine x, c two sine x. अभी इसको अपने को कंपेयर करना है, कंपेयर किसके साथ करना है, y equal to c y one plus c y two. इसके साथ अगर हम लोग कंपेयर करेंगे y equal to c one y one plus c two y two, इसके साथ अभी हम लोग कंपेयर करेंगे तो वाई वन और वाई टू अपने को क्या मिलता है वो लिखना है। वाई वन है अपना कॉस एक्स, तो इसको लिखेंगे y one equal to cos x, y one equal to cos x मिलता है। एंड वाई टू अपने को क्या मिलता है, वाई टू अपने को यहाँ से मिलता है, इसके साथ कंपेयर करेंगे तो साइन एक्स मिलता है वाई टू, वाई टू मिलता है अपने को साइन एक्स। अभी इसके बाद स्टेप नंबर टू करना है, अज्यूम पर्टिकुलर इंटीग्रल वाला स्टेप करना है। उसके लिए अपने को डब्ल्यू चाहिए, यू चाहिए और वी चाहिए। तो इससे स्टार्ट करते हैं। अभी कहाँ से स्टार्ट करेंगे, तो यहाँ से ही स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट अभी अपने को डब्ल्यू बनाना है, तो डब्ल्यू क्या होता है वो लिखते हैं। डब्ल्यू इक्वल टू, ये एक डिटर्मिनेंट होता है, ऊपर क्या है वाई वन और वाई टू है। वाई वन क्या अपना, वाई वन अपना कॉस एक्स है, तो सबसे फर्स्ट कॉस एक्स लिखेंगे, कॉस एक्स, फिर लिखना है अपने को वाई टू, वाई टू लिखना है। वाई टू क्या है अपना, वाई टू है अपना साइन एक्स, वाई टू है यहाँ पे साइन एक्स। फिर उसके बाद नीचे इन दोनों के डेरिवेटिव लिखने होते हैं, वाई वन का डेरिवेटिव और वाई टू का डेरिवेटिव लिखना होता है। तो साइन एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है, साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स, तो उसको लिखेंगे साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स। कॉस एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है, कॉस एक्स का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन एक्स, तो उसको लिखेंगे माइनस साइन एक्स। अभी इस डिटर्मिनेंट को अपने को सॉल्व करना है। डिटर्मिनेंट को सॉल्व कैसे करते हैं, cross multiplication, cos x into cos x, cos square x बनेगा, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे w equal to cos x into cos x cos square x, cos square x minus करना होता है, फिर क्या आएगा sine x into minus sine x, minus sine square x आएगा, तो उसको लिखेंगे माइनस साइन स्क्वायर एक्स। फिर उसके बाद w equal to cos square x आएगा, ये cos square x minus minus plus होता है, प्लस साइन स्क्वायर एक्स आएगा। तो cos square x plus sine square x ये आइडेंटिटी होता है, cos square x plus sine square x हमेशा वन होता है, तो w equal to one मिला अपने को, w equal to one मिला। तो अपने को अभी u और v find करना है, u और v find करना है, फिर उसके बाद अपने को इसमें पुट करना है, फिर अपने को फाइनल आंसर मिलेगा। तो अभी इसको इरेज करते हैं, फिर अच्छे से लिखते हैं u और v। तो ये है अपना y one y two, और अपने को क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी इसमें, जो सब ज़रूरत पड़ेगी वो उसको हम लोग साइड में लिख लेते हैं। अभी हम लोग u solve करेंगे, तो u का फॉर्मूला हम लोग ने यहाँ पे लिखा है, तो u का फॉर्मूला फिर से यहाँ पे लिखते हैं, u equal to integration आता है, कॉमन क्या पार्ट क्या आता है, x d x upon w, x d x upon w, और यहाँ पे वाई टू आता है और यहाँ पे एक माइनस साइन आता है। तो ये है अपना u का फॉर्मूला। उसके बाद इसमें जो x है वो क्या है, ये जो राइट साइड में है वही x है, तो उसको लिखते हैं अभी u equal to minus integration का साइन, वाई टू कितना है, वाई टू हम लोग ने साइड में लिख के रखा है, वाई टू है अपना साइन एक्स, तो उसको लिखेंगे साइन एक्स, और फिर उसके बाद x कितना है, x है ये राइट साइड वाला sec x into tan x, तो इसको लिखेंगे sec x into tan x। फिर उसके बाद, अ, उसके बाद अपॉन w है, w कितना था, w था अपना वन अपॉन वन, और यहाँ पे आएगा ये dx। तो अभी इस इंटीग्रेशन को अपने को सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं वो देखते हैं। U equal to minus आएगा इंटीग्रेशन, साइन एक्स को एज इट इज लिखेंगे साइन एक्स, सेक एक्स को हम लोग बेसिक नाइन्थ टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं, सेक एक्स को हम लोग वन अपॉन कॉस एक्स लिख सकते हैं, तो इसको लिखेंगे one upon cos x, one upon cos x, और टैन एक्स को हम लोग sine x upon cos x लिख सकते हैं, तो इसको लिखेंगे sine x upon cos x, sine x upon cos x, और यहाँ पे आएगा डी एक्स। तो यहाँ पे sine x into sine x कितना होता है, साइन स्क्वायर एक्स, और नीचे cos x into cos x कितना होता है, कॉस स्क्वायर एक्स, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे u equal to minus integration sine x into sine x कितना होता है, साइन स्क्वायर एक्स बनता है ये, और cos x into cos x वो कितना बनता है, कॉस स्क्वायर एक्स बनता है।
cos square x और यहाँ पे आएगा डी एक्स। तो sine, sine square x upon cos square x, तो वो क्या बनेगा, टैन स्क्वायर एक्स बनेगा। तो उसको लिखेंगे u equal to minus integration of tan square x, tan square x d x. अभी tan square में एक प्रॉपर्टी होती है, tan square x की प्रॉपर्टी क्या होती है, जो बेसिक ट्रिग्नोमेट्री की फॉर्म प्रॉपर्टी होती है, बेसिक आइडेंटिटी वाली, वो क्या होती है, 1 plus tan square x, 1 plus tan square x equal to sec square x, sec square x ऐसी एक प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ पे tan square x है अपने पास, तो इस 1 को लेफ्ट साइड शिफ्ट करेंगे तो sec square x minus 1 बनेगा। तो tan square x क्या बनता है, tan square x बनता है sec square x minus 1। ये मा-, प्लस 1 है, अ, राइट साइड शिफ्ट होगा तो माइनस 1 बनेगा। तो यहाँ पे पुट करेंगे उसको, तो u equal to minus sign integration tan square x की जगह पे हम लोग लिखेंगे sec square x minus 1, sec square x minus 1 और यहाँ पे आएगा डी एक्स। तो अभी इंडिविजुअल इंटीग्रेट करेंगे, तो सबसे first u equal to minus integration का sign sec square x d x, उसके बाद ये माइनस और ये माइनस प्लस होता है, plus integration of 1 d x. तो अभी इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है। सेक्स स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला डायरेक्ट फॉर्मूला होता है इंटीग्रेशन में, tan x होता है, तो उसको लिखेंगे u equal to minus tan x plus, और यहाँ पे कांस्टेंट है, 1 मतलब कांस्टेंट, और वेरिएबल कौन सा है, d के बाजू वाला वेरिएबल होता है। यहाँ पे x variable है तो यहाँ पे प्लस x आएगा, प्लस x। तो ये है अपना आंसर, u का आंसर है tan x plus x। अभी इसके बाद v के लिए अपने को सॉल्व करना है, तो v के लिए हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं v के लिए, फिर फाइनल आंसर लिखेंगे। तो अभी हम लोग यहाँ पे v के लिए सॉल्व करते हैं, तो v का फॉर्मूला क्या होता है, सबसे फर्स्ट तो इंटीग्रेशन आता है, फिर उसके बाद x dx upon w, x dx upon w, और यहाँ पे आता है y1, यहाँ पे आता है y1, तो उसको लिखेंगे y1। यही फॉर्मूला हम लोग ने यहाँ पे लिखा है। तो अभी, अ, सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो सबसे first v equal to integration sign draw करेंगे, फिर y1, फिर y1 क्या है अपना, y1 हम लोग ने यहाँ पे लिखा है, y1 है अपना cos x, तो उसको लिखेंगे cos x into x। x क्या है, sec x into tan x है अपना कैपिटल X, तो उसको लिखेंगे sec x into tan x, sec x into tan x। फिर उसके बाद है dx, और अपॉन डब्ल्यू है, डब्ल्यू अपने को वन ही मिला था डिटर्मिनेंट सॉल्व करके, तो अभी इसको सॉल्व करेंगे। तो नेक्स्ट अभी v equal to integration cos x लिखेंगे, cos x, sec x कितना होता है, वन अपॉन कॉस एक्स होता है, वन अपॉन कॉस एक्स, और tan x कितना होता है, tan x होता है sine x upon cos x, sine x upon cos x होता है, और ये डी एक्स। अभी इसमें कुछ कैंसिल होता है क्या देखना है, तो यहाँ पे ये कॉस एक्स, ये कॉस एक्स कैंसिल होता है, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन में क्या बचा अभी, v equal to integration sine x upon cos x बचा है, sine x upon cos x d x. अभी यहाँ पे अपने को एक इंटीग्रेशन का बेसिक वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है। वो फॉर्मूला क्या है, इंटीग्रेशन ऑफ, इंटीग्रेशन ऑफ नीचे फंक्शन प्रेजेंट है एफ ऑफ एक्स, इस फंक्शन का ऊपर डेरिवेटिव प्रेजेंट है एफ डैश ऑफ एक्स। ऐसा जब भी होता है तभी तो उसका आंसर क्या होता है, लॉग एफ ऑफ एक्स उसका आंसर होता है, लॉग फंक्शन ऑफ एक्स उसका आंसर होता है। तो वैसा यहाँ पे हो सकता है क्या, वैसा हो सकता है यहाँ पे कॉस एक्स है और कॉस एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है। तो यहाँ पे माइनस नहीं है तो अपने को माइनस लाना है, तो प्लस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे प्लस है, प्लस को हम लोग दो बार माइनस लिख सकते हैं। फिर ये कॉस एक्स हुआ, फंक्शन हुआ कॉस एक्स, फिर इसका डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, तो हम लोग ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। नीचे फंक्शन है, ऊपर उसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है, तो आंसर आएगा लॉग फंक्शन ऑफ एक्स, इसमें आंसर आएगा log cos of x answer आएगा। तो ये आंसर लिखते हैं v equal to, सबसे फर्स्ट ये माइनस आएगा, फिर लॉग, लॉग और लॉग एफ ऑफ एक्स, तो नीचे फंक्शन है कॉस एक्स, तो आंसर आएगा log cos x, log cos x answer आएगा। फिर उसके बाद log cos x plus c, v equal to ये जो माइनस वन है वो ये साइड जाएगा, ऊपर जाएगा, तो ये log cos x, cos x raise to minus one बनेगा। अभी cos x raise to minus one मतलब one upon cos x, one upon cos x क्या होता है, सेक एक्स होता है, तो उसको लिखेंगे v equal to log sec x, v equal to one upon cos x होगा, तो ये बनेगा log sec x plus c। तो ये है अपना v का आंसर। तो अपने को फाइनली क्या करना है, u into y one plus v into y two ऐसा करके लिखना है। तो यहाँ पे फाइनल आंसर लिखेंगे, फाइनल आंसर इसका क्या है, u into y one. U क्या है अपना, u है अपना ये वाला, ये वाला है अपना u, अ, तो इसको लिखेंगे minus tan x minus tan x plus x, minus tan x plus x, u, u into y one, ये u हुआ u, y one क्या अपना cos x, तो इसको लिखेंगे cos x plus v into y two plus v क्या मिला अपने को log sec x, log, log sec x, ये v लिखा, v into y two, y two क्या है अपना sin x, तो यहाँ पे आएगा sin x, sin x। उसके बाद u y one plus v y two लिखा, तो ये पर्टिकुलर इंटीग्रल हुआ, और फाइनल आंसर में particular integral plus complementary function भी लिखना होता है। तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन जो अपने को मिला था तो वो यहाँ पे लिखना है। तो ये है अपना फाइनल आंसर। तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और दिसंबर 22 के बाकी क्वेश्चन भी चैनल पे अपलोडेड है और उसकी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो वो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करना और अपने सारे कॉलेज के ग्रुप में पोस्ट करना कि ये प्लेलिस्ट दिसंबर 22 के, और इसके जो अगर कंसेप्ट पढ़ने हैं, कंसेप्ट की भी प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो वो कंसेप्ट वहाँ से पढ़ सकते हो। वहाँ पे और ज़्यादा examples है method of variation of parameters के। Thank you so much.